अब हम बात करते हैं Importance of Bryophytes की। यहाँ तक हमने ब्रायोफाइट के स्ट्रक्चर, उसका लाइफ साइकिल और उसके एनाटॉमी को डिटेल में स्टडी किया। अब हम बात करते हैं कि ब्रायोफाइट्स का दुनिया के अंदर स्पेशली प्लांट्स की एवोल्यूशन में क्या इंपॉर्टेंट रोल है। सो, सबसे पहले आपने ये बात याद रखनी है कि जब ब्रायोफाइट्स लैंड के ऊपर आए थे तो उस टाइम लैंड के जो फर्टिलाइज़र था या लैंड के अंदर कोई भी ऑर्गेनिक वेस्ट नहीं था। So they are the first that create the organic waste. और फिर अगर आपने कहीं जंगलों में देखा हो या आपको डायग्राम के अंदर जो तस्वीर नज़र आ रही है उसमें आपको एक ग्रीन कारपेट नज़र आ रहा है, तो जहाँ पे भी ज़रा से भी शेडी और मॉइस्ट प्लेस होगी वहाँ पे मॉसेस जो है वो ग्रो करके एक ह्यूज कॉलोनी क्रिएट करेंगे और अपने राइजॉइड से जो है वो सॉइल को अटैच करेंगे या सॉइल को जो है वो पकड़ के रखेंगे, एंकर करेंगे, जिसकी वजह से ये होगा कि जब कभी हवा चलेगी या जब कभी सैलाब आएगा तो क्योंकि राइजॉइड्स ने सॉइल को जो है वो होल्ड किया हुआ है तो इरोजन का प्रोसेस नहीं होगा। Erosion it is defined as the removal of organic या useful soil from the land. फिर उसके बाद जो है राइजॉइड्स क्योंकि फोटोसिंथेटिक प्लांट्स हैं तो ये फूड प्रोवाइड करते हैं एनिमल्स और स्मॉल मैमेलियंस को। यहाँ आपको नज़र आ रहा होगा कि जो एक स्मॉल चिड़िया होते हैं या जो छोटे-छोटे बर्ड्स होते हैं वो मॉसेस को यूज़ करते हैं एज देयर फूड और सम टाइम मॉसेस के थ्रू अपने नेस्ट को भी क्रिएट करते हैं, क्योंकि मॉसेस जो होता है वो उनको ग्रीन कारपेटेड और नरम नरम सी जो होते हैं वो जगह प्रोवाइड करता है और उनके बच्चों को प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम द हार्श एनवायरनमेंट। इसके साथ साथ जो स्मॉल मैमेलियन है वो भी जो है वो मॉसेस को यूज़ करते हैं एज देयर फूड, क्योंकि समटाइम अगर आप करीब पानी करीब वाली जगह पे देखें तो वहाँ पे अगर फूड की शॉर्टेज हो जाए तो एनिमल्स जो होते हैं स्पेशली स्मॉल मैमेलियंस लाइक स्क्विरल्स वगैरह, तो वो जो है उन मॉसेस को खा के अपना गुजारा कर लेते हैं। उसके बाद ये जो है ये सॉइल कंडीशनर है। सॉइल कंडीशनर का मतलब होता है कि ऐसी चीज़ जो कि आपके सॉइल के ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र के तौर पे एक्ट करे और सॉइल के फर्टिलाइजिंग यानी कि सॉइल के न्यूट्रिएंट्स को इम्प्रूव करे। अगर हम आपको याद हो तो हमने जब इसका स्ट्रक्चर पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि ये इसके अंदर जो स्टोरेज सेल्स होते हैं प्रोटीन्स और लिपिड को स्टोर करते हैं, तो दैट्स वाई ये जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है सॉइल के फर्टिलिटी इंक्रीज़ करने के लिए। और इसको आपने इस तरह भी याद रखना है क्योंकि जब ये सबसे पहले आए थे तो उस टाइम कोई और प्लांट नहीं था दुनिया में, तो इन्होंने सबसे पहले जो था वो ऑर्गेनिक वेस्ट या ह्यूमस जो था वो लैंड के अंदर या सॉइल के अंदर क्रिएट किया था। दैट्स वाई आज भी हम अपने पौधों के अंदर जो है वो इसको यूज़ करते हैं और इसके कॉमन एग्जांपल है पीट मॉस। हम सब में जो भी गार्डनिंग करते हो उनको ये बात अच्छी तरह पता होगी कि सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ फर्टिलाइज़र इन्हेंस करने के लिए होती है सॉइल का वो पीट मॉस होती है। पीट मॉस बेसिकली ड्राइड मॉस होती है और जब आप उसे सॉइल के अंदर डालते हैं तो वो सॉइल के अंदर जो है वो ऑर्गेनिक मटेरियल को इन्हेंस कर देती है। That's why we called it soil conditioner. Conditioner means anything that improve the fertility of the soil.